ठीक है, नवीन निशांत, आप बने रहिए मेरे साथ। रजा मुराद जुड़ गए हैं, बॉलीवुड एक्टर। बहुत स्वागत है आपका रजा मुराद जी इंडिया न्यूज पर। कैसे शुभकामनाएं देंगे आज हमारे खिलाड़ियों को? कौन से खिलाड़ी से सबसे ज्यादा उम्मीद, आपका फेवरेट कौन?
Virat Kohli, Virat Kohli and then Mohammed Shami.
हम्म। तो यानी कि आप उम्मीद कर रहे हैं कि आज गेंदबाजी में शमी और बल्लेबाजी में विराट आज कहर ढाएं?
खैर हर बिल्कुल, मुझे उम्मीद ही नहीं है बल्कि पूरा यकीन है।
हम्म।
देखिए, मैं बचपन से क्रिकेट का फैन रहा हूं, बफ रहा हूं, क्रिकेट बफ।
हम्म।
ऐसी मैंने परफेक्ट टीम आज तक नहीं देखी। मैं नारी कॉन्ट्रैक्टर के जमाने से क्रिकेट देख रहा हूं, जब वो कैप्टन हुआ करते थे।
हम्म।
उसके बाद मंसूर अली खां पटौदी आए, उसके बाद अजीत वाडेकर आए,
जी।
सुनील गावस्कर आए,
हम्म।
दिलीप वेंगसरकर आए।
हम्म।
उस जमाने से मैं देख रहा हूं क्रिकेट।
हम्म।
हम्म।
लेकिन ऐसा जोश, ऐसा वलवला, हमारी जो टीम है एक वेल ऑयल्ड मशीन की तरह है भाई।
हम्म।
हम्म। यानी कि आप कह रहे हैं कि अब तक की सबसे बेहतरीन टीम है।
आ, और हर डिपार्टमेंट जो
जी।
जी, और मैं ये भी कहूंगा उसके साथ साथ
आपने जी। हम्म।
कि फील्डिंग भी हमारी बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी फील्डिंग है हमारी।
हम्म। हम्म।
तो I will give hundred out of hundred to the bowlers, to the captain, to the batsman and to the fielders as well. ये इतनी अच्छी टीम मैंने नहीं देखी आज तक।
Raza Murad ji, आपने कई सारी सर अलग-अलग कई फिल्मों में आपने काम किया है, आपका अभिनय कई लोगों को बहुत पसंद आता है। कोई ऐसा डायलॉग जो अभी की सिचुएशन पर सेट बैठता हो, जो आप हमारे दर्शकों के लिए कहेंगे, क्योंकि 20 साल बाद भारत और ऑस्ट्रेलिया की टीम आमने सामने है, मुकाबला कड़ा होने वाला है, मुकाबला दिलचस्प होने वाला है।
जी। आ, मैं यही कहूंगा, ये डायलॉग जो है ये किसी डायलॉग राइटर का लिखा हुआ नहीं है, ये मेरे दिल की आवाज है
जी।
कि ये जो हमारे ग्यारह क्रिकेटर्स हैं, ये ग्यारहवां मैच खेल रहे हैं।
हम्म।
हम दस मैच मुतवातिर जीतते हुए आए हैं। ये कोई फ्लूक नहीं था, दस मैच जीतना कोई फ्लूक नहीं है।
हम्म। हम्म।
और मैं इन्हें सिर्फ महज क्रिकेटर नहीं कहूंगा, ये हमारे योद्धा हैं, हमारे वॉरियर्स हैं।
हम्म।
और आज इन वॉरियर्स का आप जलवा देखिएगा।
हम्म।
और ये जो क्रिकेट फील्ड है, इसे मैं आज मैदान जंग कहूंगा।
हम्म।
देखिए, कोई यहां दोस्ती निभाने नहीं आता सामने वाली टीम से, हर टीम जीतना चाहती है।
जी।
तो ये मैदान जंग है आज,
जी।
और उस जंग में आज हमारी फतेह होने वाली है,
सर मैच देखने नहीं गए आप? टीवी पर उठाएंगे मैच का लुत्फ?
बस यही कहूंगा। नहीं, मैं अभी ग्रेटर नोएडा में हूं और बॉम्बे ट्रैवल कर रहा हूं, तो लेकिन मैं समझता हूं कि जो आप वहां जाकर देखते हैं, बराह रास्त देखते हैं स्टेडियम में, उससे ज़्यादा प्रिफर मैं टीवी पे देखना पसंद करता हूं, क्योंकि आपको बार बार रिप्ले दिखाया जाता है, बार बार आपको बारीकियां दिखाई जाती हैं जो आपको लाइव देखने में वहां पर स्टेडियम में आपकी बहुत सी बातें समझ में नहीं आती हैं जो आपको यहां समझ में आती हैं।
जी। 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 हम्म। जी। हम्म। हम्म।
एक्शन रिप्ले एक एक चीज का दिखाया जाता है कि बॉल ने बैट को टच किया या नहीं किया, या बॉल टप्पा खाने के बाद तो कहीं फील्डर के हाथ में नहीं आई।
हम्म।
ये ये जो डिटेल है, ये मजा आता है टीवी में ही देखने का।
हम्म। हम्म।
रजा मुराद जी, आपने उन्नीस का भी मैच देखा होगा, 2011 में जब भारतीय टीम विजयी हुई वो मैच भी आपने देखा होगा।
जी हाँ, बिल्कुल।
अब 2023 में तीसरी बार कितनी उम्मीद है कि हैट्रिक लगाएगी टीम इंडिया इस बार?
जी जी जी, सारे देखे। जी जी, मैंने कहा ना, मुझे उम्मीद ही नहीं बल्कि पूरा यकीन है।
हम्म। अच्छा, इस बार वर्ल्ड कप में बड़े बड़े स्कोर बनाए हैं भारत ने, आप आप क्या प्रेडिक्ट कर रहे हैं?
उम्मीद,
क्योंकि आप बता रहे हैं बड़ी बारीकी से आप एक एक चीज देखते हैं, तो एक प्रेडिक्शन होगा माइंड में कि यार आज टीम इंडिया बैटिंग करेगी अगर पहले तो इतना स्कोर आइडियल रहेगा। क्या आपको लग रहा है आज?
I think that should go above 300, क्योंकि पिछला जो मैच हुआ था हमारा ऑस्ट्रेलिया से, हमने ऑस्ट्रेलिया को एक सौ निन्यानवे, एक सौ अट्ठानवे पे हमने उनको आउट कर दिया था, और 41.6 ओवर्स में हमने 6 विकेट से मैच जीत लिया था,
हम्म। हम्म। हम्म।
क्योंकि सारे बैट्समैन जो हैं इतने फॉर्म में हैं, तो it should go above 300, it should go above 300।
हम्म।
और अगर ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करता है तो मुझे लगता है कि वो 250 से ऊपर नहीं बना पाएंगे।
हम्म।
ये मेरी अपनी पेशन गोई है, ये मेरी
हम्म। शमी फैक्टर एक बार फिर से काम करेगा। आपने पहले ही नाम ले दिया मोहम्मद शमी का, तो शमी फैक्टर फिर से काम करे, न सिर्फ शमी बल्कि बुमराह, सिराज, कुलदीप यादव, जडेजा सब कमाल दिखाएं और ऑस्ट्रेलिया का पुलिंदा जल्द से जल्द बांधें।
जी।